हलो स्टुन्ट्स मैं से अगे चलते हैं इसके आगे यूरो कोड़ेटा हम पढ़ेंगे आज दूसरा सा फाइलम है यूरो कोड़ेटा जो शब्द है वो ग्रीक वसा के दो शब्दों से मिलकर वना हुआ है यूरो मींस टेल और कोड़ेटा मींस नॉट अकॉर्ड विरिंग अनिमल्स लेमार्क ने टूनिकेट को सबसे पहले इनका नाम टूनिकेट रखा क्योंकि इनका टेस्ट पाया जाता है इनके चार और कुवेर ने इनको जब देखा तो उसमें में इनको मोलस्का के अंदर रख की यह है कि यह तो यूरो कोड़ेटा की प्रिकटि कोड़ेटा के समान होती है और फिर उसके बाद में इनको संग कोड़ेटा के अंदर रखा गया गार श्ट्रेंग और ने पर ने सन 1895 चान में इनका नाम करन करके और इसका नाम यूरो को डिटा रखा इसके जर्नल करेक्टर्स कुछ इस प्रकार हैं पहले ये पूर्ण दिया समुद्री होते हैं यानि कोई भी एनीमल इनका स्वक्ष जल्म नहीं पहे जाता सारे के सारे एनीमल समुद्र में पहे ज रहते हैं उथले जल में भी होते हैं इनमें नौटो कोड के किवल पूछ वाग में ही पहे जती है इसलिए इनका नाम यूरो कोड़ेटा रखा गया यह अधेक्तर इस्थान बद्द होते हैं या किसी सर्फेस से चिपके हुए रहते हैं यह विलांचली होते हैं या स्वतंत करके रह सकते हैं इनको समुद्री फावारक आ जाता है क्योंकि इनमें पानी बरता है और गया कि और और निक और निकलती है इस लिए उनको वहा रहाता है निके वातया रही अंतर को प्लट hydrogen होता है ने ह्यूंद कर्कार होता है जिसमें खंडडी होते और बिना यूग там होता है इनके इनका रंग के निए इस है न्यमिक्त होनि-वाइटों में इस मेंन और बडिंग के द्वारा इनमें रिप्रोड़क्शन पाया जता है शरीर के ऊपर इनमें ट्यूनीशिन का बना हुआ टेस्ट होता है इसलिए इनका नाम ट्यूनीगेटर रखा गया है शरीर में केवल दो छिद्र होते हैं एक ब्रेंकिल अपर्चर होता है और एक एट्रियल अप प्रकार की होती है यानि रियल देख होगा होती है रियल सीलोम होती है लेकिन वो एट्रियम के द्वारा प्रतिस्थाफित हो जाती है इनकी आहार नाल कंप्लीट होती है यानि माउच से लेकर के ब्रेंकिल अपर्चर से लेकर के और एनस तक कंप्लीट होती है सारे ओर्गन इसके सपोर्ड के लिए पायती है यह सिलियरी फीडर होते हैं फेल्टर फीडिंग के द्वार आपना बोजन गृहन करते हैं इनमें कुला प्रकार का परिशिंचनद पायता है सरल और नली का प्लड का सर्कुलेशन है वो एक साइड में हो रहा होता है फिर उसके बाद में बापस विप्रीद दिशा में कुछ समय के लिए हो जाता है तो क्लोगवाइज भी और अंटी क्लोगवाइज भी दोनों तरफ भी गुमता रहता है उसे रिवर्स सर्कुलेशन केते हैं वो इन ही का करेक्टरिस्टिक फीचर है उसके बाद में इनमें एक्सक्रीशन जो है वो एक निूरल ग्लेंड के द्वारा पाया जाता है और पायलोरिक इनमें लार्वाल स्टेज में ही पाया जाती है बाग एडल्ट में आकरके वो एपसेंट हो जाती है केवल वैस्कों में अनुपस्तित होती है और पूल नहीं होती वैस्क में केवल एक तंत्री का कोशिका के रूप में रह जाती है इनमें डवलप्मेंट इंडारेक्ट होत कहते हैं उस लारवा को और इनमें रेट्रोग्रेसिव प्रकार का मेटागमॉर्फोस यानि पस्च गतिक कायांतरण पायाता है अर्थ ऐसा कायांतरण जिसमें लारवाल स्टेज यानि अधिक विक्षित प्रकार की लारवाल स्टेज से कम विक्षित प्रकार का वेस्क बनता ह वो ऐसी कायांत्रन को पस्ची कतिक कायांत्रन केते हैं या रेट्रोग्रेसिव मेटामोर्फोसिस इंग्लिश में केते हैं अगर इसका क्लासिफिकेशन हम देखें तो यूरो कोड़ेटा में संसार बर में लगवग 2000 या इससे ज़्यादा इस्पीसीज पाई जती हैं ओलोवर उनकी गौनाड की स्थिति के अधार पर एंटी रोगोना में एसीडी और साइना आते हैं प्लूरोगोना में हेडवनी और वोट्रलेस आते हैं उसी के बाद में थैलीसिया को तीन ओर्डर में बढ़ता गया है डॉली उलीडा साल्पिडा और पाइस पाइरोसोमीडा इनकी रिप्रेजेंटेटिव के आधार पर जैसे डॉली उलीडा में डॉली उलम आता है साल्पिडा में साल्पा आता है पाइरोसोमीडा में पाइरोसोमा आता है लार्वेशिया के अंदर जिन में पर्मानेंट वीपरिटी या लार्वा पाय जाते हैं उनको फिर दो ओडर में बंट आगया है लारवेशिया को जिसका नामें endostylophora और polystylophora endostylophora में और polystylophora में कोवालवस की आता है इसके बाद ये इसमें एक हार्डवनिया का एसीडिया का चित्र है जिसके अंदर दो चित्र बताए गए और नीचे की तरफ ये हाँ इसका foot है और ये इसकी body है इस प्रकार से ये थैले के समाने की सनस्टना होती है उसके बाद में आगे चलते हैं Cephalo Codata Cephalo Codata के सामाने Cephalo means होता है head और Codata का मतलग होता लेकर की सिर्थक पायती है इनका शरीर लंबा पतला वेलाकार होता है पारदर्सी मचली के समान होता है इनमें वास्तविक विखंडन पायता है इनमें Meta Plural Fold पायेते हैं इनमें सिर का अभाव होता है यानि शरीर के केवल दो ही पार्ट होते है एक दड़ो होता है और एक पूछ होती है सिर नहीं पायेता है इनमें युगमित उपांगों का अभाव होता है अई युगमित उपांग पायेते हैं यूमित नहीं पायते है इनमें प्रस्ठीय फिन पायती है कोडल फिन पायती है और अधर फिन पायती है लेकिन पेरड फिन नहीं पायते है इनमें भाहिए एक अंकाला उनिपासित होता है इनकी epidermis एकल परती होती है single layered होती है इनमें जो PC हैं वो myotomes की रूप में पाई जाती हैं इनमें एंटी रोसील प्रकार की देह हुआ पाई जाती है जो एट्रियम गुहा के कारणें अपुहासित हो जाती है इनमें नोटो कोड रोड के समान होती है और जीवन बरिस्थाई होती है और रोस्टन तक फैली रहती है इनमें पाचन नली पूर्ण होती है गरशनी छिदरी युक्त होती है सबसे बड़ा भाग बनाती है जैसा कि यूरो कोड डेटा में हमने देखा गरशनी दरारों से और फिल्टर फीडिंग के द्वारा ये बोजन ग्रेंड करते है इनमें सुविक्षित प्रकार का परिवेहन तंत्र पायाता है और हिर्दय का इनमें अवाव होता है बंद परिशंचरन होता है लेकिन हिर्दय का अवाव होता है और जबकि य्रु कॉड़ेट आमें कुला परिशन चुरन होता है लेकिन हिर्दय पाया जाता है ये करत निवाह का उपतंत्र हुपतंत्र इनमें इसे फेल्व कॉड़ेट्स में पायाता है जैसे for example amphioxus जैसा कि ये चित्र में बताया गया ये amphioxus की बाहर की बाहिय संरचना है और ये इसकी अंत्रिक संरचना ये दोनों तरफ से नुकीली होती है amphioxus इसलिए इसमें ये जो बड़ा बाला भाग है ये इसका pharynx है जो चित्री उपते है इसके बाद में चौथा सा phylum है vertebrata vertebrata ये higher coordinates भी कहते है इनमें vertebral column में बदल जाती है इसलिए इनको vertebrates का गया इनको craniates भी का जाता है क्योंकि इनके मस्तिस्के के चार और सुरक्षा कबच cranium की रूप में विक्सित हो जाता है इनमें उच्च स्रिनी का शिरो ववन पायाता है इनमें epidermis बहुपरती होती है इनमें dermis और epidermis दोनों ही प्रकार की पायाती है इनमें तीन प्रकार की पेशियां रेखित, अरेखित और हिर्दे पेशियां पायाती है इसमें सुविक्षित प्रकार की देग हुआ पायती है आजीवन पायती है और एंटीरुसील प्रकार की होती है वो आहार नाल पूरुन होती है इनमें मुक्सी लेकर के गुदा तक सारे इंग पायती है इनमें हिरता है दुई कोष्टी है त्री कोष्टी है या चतुस कोष्टी है पायाता है इनमें सुविक्षित प्रकार का स्वसंत तंतर पायाता है और उत्सरजिन तंतर भी सुविक्षित प्रकार का होता है इनमें समन्वे स्थापित करने के लिए अंतसर भी ग्रिंतियां प मैटा गया है एगनेथा में लैंप्रे और गनेथ उस्टोट मेटा में ये सारे पिसीज टेट्रापोडा एमफीबिया रेप्टिलिया एवीज में मिलिया इत्यादी आते हैं इस प्रकार से ये कोड़ेटा का हमने क्लासिफिकेशन वर्टिब्रेटा तक पड़ा थैंक यू आ अगले लक्चर में हम एमफी उक्सेस के वारें बढ़ेंगे